Hello friends, तो इस video में हम बात करने वाले हैं कि हम कैसे अपने mobile phone के ज़रिए एक USB cable के ज़रिए अपने Printer में से कोई भी प्रिंट निकाल सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर नोको प्रिंट लिखना है। तो कुछ इस तरह का ऐप है जिसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है। तो चलिए अब हम चलते हैं ऐप की ओर। तो सबसे पहले आपको जो आपका ऐप है उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कोई भी otg cable connector है उसको आपको यहाँ पर कनेक्ट कर देना है अपनी USB cable के ऊपर, और उसके ज़रिए अपने मोबाइल को कनेक्ट करना है। तो जैसे ही मैंने इसे कनेक्ट किया तो यहाँ पर ये USB डिवाइस कनेक्ट का दिखा रहा है। तो सिंपली आपको इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद जो मेरा Printer है वो यहाँ पर शो हो रहा है। तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये तीन ऑप्शन आएंगी। आप मैनुअली भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं इसे जेनरिक कनेक्ट करूँगा। तो अभी हमारा जो Printer है वो सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद आप सिंपली कोई भी फ़ोटो डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। उसके लिए जैसे मैं फ़ोटो प्रिंट करने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। यहाँ से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं इंटरनल स्टोरेज में जाकर कोई भी फोल्डर में से किसी भी डॉक्यूमेंट को या फ़ोटो को प्रिंट कर सकता हूँ। तो अभी मैं यहाँ से प्रिंट करने जा रहा हूँ। जैसे मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको नीचे की ओर यहाँ पर सेटिंग्स दिखाई देंगी, कितनी कॉपीज़ आपको करनी है और कितने पेजेस, साइज उसका, तो सब कुछ यहाँ पर आपको सेटिंग्स में मिल जाएगा। तो आप यहाँ से कोई भी सेटिंग कर सकते हैं और उसके बाद आपको सिंपली प्रिंट पर क्लिक कर देना है। तो आपका जो Printer है वो अभी ऑन हो चुका है और आप देख सकते हैं हमारा जो Printer है वो अभी प्रिंट कर रहा है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो प्रिंट है वो यहाँ पर आ चुका है। जितना साइज़ यहाँ पर शो कर रहा है उतना ही प्रिंट यहाँ पर आ चुका है हमारे पेज के ऊपर। तो फ्रेंड्स, ऐसे आप किसी भी प्रिंट को निकाल सकते हैं। अगर आपको हमारी video पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।